तेंद्वी की खाल बेशते दो तसकरों को वन विभाग की टीम ने रंगे हाथ पकड़ा है। लेपड की स्किन का सौधा धाई लाक रुपे में किया जा रहा है। गुप्त सूशना के आधार पर वन विभाग की टीम ने दोनों तसकरों को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया। दोनों को तीन दिन के पुलिस रिमान पर भेजा गया है। वन मंडल अधिकारी हमीरपूर। डॉक्टर एलसी बंदना ने बताया कि प्रादेशिक और वन्यप्रानी वन मंडल हमीरपूर के करमचारियों तथा वाइड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो नई दिले के अधिकारियों की संयुक टीम ने एनेच रोड, करेर मोड के प खाल के अवैद कबजे के बारे में खुफिया सूशना प्राप्त होने पर विभाग द्वारा तुरंत कारवाही की गई। इस दौरान दो व्यक्तियों बांकुर राम निवासी गाउं पलेडा तैसिल बडसर तथा पप्पु निवासी ग्राम लुहार्डी तैसिल मुल्थ जीला कांगणा को तेंदूई की खाल के साथ रंगे हाथों पकड़ा गया, जिसे मौके पर एक प्लास्टिक बैग में ब्लाइक रुकसाक बैग के अंदर रखा गया था।। उन्होंने कहा है कि दोनों आरोपियों को जब तेंदूई की खाल के साथ पुलिस हिरासत में लि हुए थे कि कोई किसी के पास की इन लिगल जो लैपर स्कीन है तो वो इन के पास पड़े हुए और वो किसी को बेशने जा रहे करके हैं तो उसी का information को हमने collect करके इन के special informer के true हमने एक joint operation किये हुए थे जो हमारा territorial division और wildlife division का सब फिल साथ मिलके कि वो कुछ दिन से मतलब planning कर रहे थे कि इन दोनों को मतलब जो बंदे है इनको कैसा पकरना है और वो भी मतलब उस जो लैपर स्कीन के साथ कैसा पकरना है करके तो ओन जो 14 टारिक को जो हम एराउं सारे चार बज़े न तो इन दोनों क को मतलब जो इंफोर्मर ने identify करने के बाद दो पंदे को पकर लिया गया हूँ है और इनका जो लेपर एक लेपर स्कीन जो मिला हूँ इसको भी सीज कर दिया हूँ है और डोनों का स्टेप्मेंट रेकोर्ड करने के बाद इनका सीजर मेमो बनाने के बाद हमने इनको पुलि करने के बार ये दोनों बंदे तीन दिन का और रिमान ले लिया हुआ है तो वो दोनों को वाइलाइट प्रोटेक्शन एक जो 1972 है इसमें जो लैप पर जो है सेडिल वान एनिमेल बोलते हैं तो इनके तहर मदलब इनका फ़र्डर मदलब कोर्ट में चलान करेंगी उसकी इसको और उसका जोगी होगा उसजार बार में देखेंगे हैं